हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, अप्रैल के महीने में यह तीन घटनाएं हर हाल में होकर रहेंगी। जी हाँ मित्रों, मनुष्य के जीवन में दुख और सुख लगातार आते जाते रहते हैं, परंतु मनुष्य को जब सुखों की अनुभूति होनी प्रारंभ होती है, जब उसके अच्छे दिन प्रारंभ होने वाले होते हैं, तो भगवान कोई न कोई संकेत जरूर देते हैं। तो ऐसे में अब की बार अप्रैल के महीने में आपको कुछ ऐसे शुभ संकेत मिलने जा रहे हैं जो आपकी ज़िंदगी में बहुत बड़ा परिवर्तन करेंगे। आपकी ज़िंदगी स्वर्ग बन जाएगी, आप अमीर बन जाओगे। मानो या ना मानो, परंतु यह आपकी मर्जी है। परंतु आपको बताना चाहेंगे कि अप्रैल के महीने में तीन ऐसी घटनाएं जो आपके जीवन में होने वाली हैं, जिसको जानना आपके लिए काफ़ी आवश्यक है। ज्योतिष शास्त्र की माने तो यह तीन ऐसी घटनाएं होंगी जिससे आप अपने जीवन में जितने भी सुख समृद्धि को पाना चाहते हैं उन सभी को प्राप्त करके अपनी सभी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। मित्रों, आपको बताएंगे यह तीन घटनाओं के बारे में कि ऐसी कौन सी तीन घटनाएं हैं जिसे सिर्फ और सिर्फ आपको ही अकेले में देखना चाहिए, सुनना और समझना चाहिए। मित्रों, अप्रैल महीने में आपके जीवन में जितनी भी समस्याएं हैं, जितने भी दुख दर्द कष्ट हैं, उन सबों से छुटकारा मिलेगा। अगर आप अकेले हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें, अन्यथा आप इस वीडियो को यहीं पे स्किप कर सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में बताई जाने वाली जानकारी आपके जीवन से जुड़े उन तमाम रहस्यों के बारे में है जिसको सिर्फ और सिर्फ आपको ही जानना, सुनना और समझना चाहिए। मित्रों, वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपके जीवन से जुड़ी है। अक्सर आप मुझसे प्रश्न करते रहते हो कि आपके जीवन में खुशियां क्यों नहीं मिलती है, क्यों आप हमेशा परेशान रहते हो, क्यों आपको पैसे कमाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है, और मेहनत तो आप करते हो परंतु पैसे आते हैं बहुत कम मात्रा में, और पैसे आते भी हैं तो वो आपके पास टिकते नहीं हैं। क्यों आपके घर में बार-बार लगातार किसी न किसी वजह से परेशानियां आती ही रहती हैं, आपके घर में एक दूसरे से मनमुटाव चलते ही रहते हैं, बार-बार किसी न किसी वजह से किसी न किसी को लेकर बार-बार आपके घर परिवार में अशांति बनी रहती है। ऐसा आखिर क्यों होता है, आपको हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। इसलिए आप लोगों से कह रहा हूं कि आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। चलिए आपको बताते हैं वह सारी जानकारी। उससे पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, बहुत ही गौर से सुनिएगा। कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा से लिखिएगा माँ भद्रकाली मेरी रक्षा करो, माँ भद्रकाली मेरे कष्टों को दूर करो, माँ भद्रकाली मेरे जीवन के सभी समस्याओं को समाप्त करो। माँ भद्रकाली मैं आपकी शरण में हूँ, आप मेरी रक्षा करो। माँ भद्रकाली, माँ कालिका, माँ दुर्गा बहुत ही आप लोगों पर मेहरबान हो रही हैं। और माँ दुर्गा जी के शरण में जो भी भक्त जाता है, जो भी बालक बालिकाएं जाती हैं, माँ उनकी सदैव रक्षा करती हैं, उनके परिवार की सदैव देखभाल रक्षा करती हैं, उन्हें सभी प्रकार के रोग दोष कष्टों से हमेशा बचाए रखती हैं। इसलिए आपसे मैं अनुरोध करूंगा कि आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, माँ भद्रकाली मेरी रक्षा करो, परिवार की रक्षा करो, दुखों को दूर करो, कष्टों को दूर करो और मुझे धन दौलत सुख समृद्धि मेरे घर में दो, मेरे घर में शांति दो, खुशहाली दो, परिवार की रक्षा करो। आप जो भी माँ से मांगना चाहते हैं वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और आपके जीवन में जो भी परेशानी चल रही है वो भी आप ज़रूर लिखिएगा, माँ आपकी ज़रूर सुनेंगी। और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को दोस्तों के साथ भी जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिएगा। मित्रों, अब चलिए शुरू करते हैं आपके जीवन में क्या अप्रैल का महीना लाने वाला है और किस तरीके से आपके जीवन में खुशियां दस्तक देने वाली हैं। मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि अप्रैल महीने के शुरुआत में ही आपको आर्थिक लाभ मिलेंगे और घर परिवार में खुशियों का माहौल बना रहेगा। आप अभी जिस समय जिस स्थान पर निवास करते हैं उस स्थान को बदलने का विचार बना सकते हैं। आपके मन में ऐसे विचार आएंगे जिनसे कि आप अपने निवास स्थान को बदल सकते हैं। परिवार के लोगों या मित्रों के साथ निवेश कर सकते हैं। आपकी मनचाही इच्छा पूरी होने का योग बन रहा है। आप अपने सभी सपनों को पूरा करने के लिए जी तोड़ मेहनत करने वाले हैं। आपकी मनचाही इच्छा पूरी होने के योग बन रहे हैं। आप कोई ज़मीन मकान खरीदने का विचार बना सकते हैं। धन संबंधी मामलों में आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलने वाला है। सभी परिवर्तन आपके लिए अनुकूल रहेंगे। आपके जीवन में नई खुशियां लाएंगे। आपको आर्थिक लाभ के नए-नए अवसर प्राप्त होंगे। आपके निजी जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान होने वाला है। आप परिवार के सदस्यों के साथ हंसी खुशी से समय व्यतीत करने वाले हैं।
वहीं आप लोगों का अच्छा व्यवहार आप लोगों के जीवन में आपको लाभ देगा। जीवन में सभी प्रकार के दुखों का नाश होगा। इसके साथ साथ आपकी वित्तीय स्थितियां भी काफ़ी अच्छी रहने वाली हैं। संतान की ओर से आपको शुभ समाचार मिलने की पूरी संभावना दिख रही है। आपको बताना चाहेंगे कि आप अपने गुस्से वाली प्रवृत्ति को शांत बनाए रखें, क्योंकि गुस्से में आप काफ़ी हद तक बहुत कुछ ऐसा करते हैं जिनसे बाद में आपको पछताना पड़ता है। आपको बताना चाहेंगे कि अप्रैल महीने में आपको खूब सारी खुशियां और ज़्यादा से ज़्यादा संपत्ति मिल सकती हैं। आप अपने संपत्ति में, व्यापार में तथा कार्यक्षेत्र में बढ़ोतरी कर सकते हैं। बिजनेस में आपकी वृद्धि होगी और रुके हुए धन आपके ज़रूर मिलेंगे। आपको खुशियां मिलने वाली हैं। आय के मजबूत साधन भी मिलेंगे। माता लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश करने वाली हैं, जिनसे जिनके पास अब आपके पास धन की कोई कमी नहीं रहेगी। आपको काफ़ी अच्छे धन की सौगात मिल सकती है तथा आपके जीवन में जिस भी प्रकार की समस्याएं, चाहे आप आर्थिक स्थितियों से गुजर रहे हों या फिर आप किसी ऐसी परिस्थितियों में हो जिनसे निकलना थोड़ा सा मुश्किल है, उन सबों से आपको छुटकारा मिलेगा। भगवान कुबेर देव की कृपा से आपको खूब पैसा और सच्चा प्यार मिलेगा। आप अपने सभी कार्य समय से पूरा करेंगे। मित्रों, आप लोगों को कुछ नए अनुभव मिलने के योग भी हैं। आप अपने कार्यस्थल पर दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की हासिल करते हुए नए कीर्तिमान को स्थापित करेंगे। मित्रों, आगे की जानकारियाँ जो मैं बताने जा रहा हूँ उसे बहुत ही गौर से सुनिएगा और अगर आप हो सके तो अकेले हैं तो ही देखिएगा, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूं कि आपके जीवन में किस तरीके से अब बदलाव आने वाला है और किस तरीके से आपका जीवन परिवर्तन होने वाला है। मित्रों, अब आप अपने कार्यस्थल पर दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की हासिल करते हुए नए कीर्तिमान स्थापित करेंगे। आपकी पुरानी योजनाएं इस समय पूरी होती हुई दिखाई देंगी। तरक्की के कई नए रास्ते खुलने के योग हैं। आपको बताना चाहेंगे कि आपको अपने जीवन में बहुत बड़ी खुशियां मिलने वाली हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आप किसी काम से जीवन साथी की सलाह ले सकते हैं। आप अपने गुप्त रूप से रखे हुए धन को, वेतन को इस समय प्रकट कर सकते हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि भगवान कुबेर देव जी आपके ऊपर सबसे ज़्यादा मेहरबान रहेंगे और सबसे ज़्यादा आपके ही ऊपर भगवान कुबेर देव की कृपा रहने वाली है, जिनसे कि सीधे सीधे आप अपने जीवन में कुछ नया कर सकते हैं। जो लोग लव रिलेशनशिप में थे और किसी कारण से, किसी कारणवश आपका रिश्ता टूटा हुआ है, तो आपको जल्दी ही अपना खोया हुआ सच्चा प्यार मिल सकता है। आपके रुके हुए कार्य सफलतापूर्वक पूरे होंगे। आर्थिक पक्ष भी बेहतर रहेगा। जो लोग बेरोजगार हैं उन्हें रोजगार से जुड़ने का अवसर मिलेगा। आर्थिक मुनाफे के योग बन रहे हैं। जमीन जायदाद से संबंधित मामलों में आपको कोई बड़ी सफलता हासिल होगी। धन कमाई की नई योजनाएं सफल होंगी। जीवन साथी की सलाह आपके लिए फायदेमंद साबित होगी। बच्चों की तरक्की से आपका मन प्रसन्न रहेगा। अधूरी इच्छाओं को आसानी से आप पूरा कर सकते हैं। हर क्षेत्र में किस्मत का पूरा सहयोग मिलने वाला है। साथ ही साथ आपको अप्रैल के महीने में जीवन की सारी अधूरी मनोकामनाएं पूरी होंगी। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। अगर आप मन लगाकर प्रयास करेंगे तो सफलता अवश्य मिलेगी। आपको बताना चाहेंगे कि आप अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ख्याल रखें। लव लाइफ से लेकर व्यापार, नौकरी में बड़ी सफलता हासिल होंगी। भगवान शनि महाराज की कृपा भी आपके ऊपर सबसे अधिक रहेगी, जिसकी बदौलत आप काफ़ी अच्छे तरक्की पा सकते हैं। आपको लोगों के बीच जाने का मौका मिलेगा। भगवान शनिदेव आप पर मेहरबान हो रहे हैं और इस महीने काफ़ी खुशियों की बरसात कर रहे हैं। आपको बताना चाहेंगे कि आपको अपने जीवन की सभी परेशानियां दूर होने लगेंगी। आप अपने करियर को महान ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए कई अवसर भी ढूंढ सकोगे। आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी होंगी। आपका हर एक छोटा से छोटा इच्छा पूरा सर्वोपरि पूरा होने वाला है। रुका हुआ काम भी आपका पूर्ण होगा। अगर आप सिंगल हैं तो आप अपने जीवन में प्रेम का प्रवेश कर सकते हैं। प्रेम में आपकी इच्छा शक्ति बढ़ेगी। आपको अपनों से छोटों का सम्मान करना चाहिए और बड़ों से प्यार करना चाहिए। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।